नमस्कार दोस्तों, एक बड़ी सूचना, एक महत्वपूर्ण सूचना जो बेरोजगार साथी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं शिक्षक भर्तियों का, उनके लिए दोस्तों संस्कृत शिक्षा विभाग जिसके अंदर सेकंड ग्रेड के अंदर तीन सौ उनचालीस पदों पर नोटिफिकेशन आरपीएससी ने जारी कर दिया है। लेकिन बात हम करेंगे 3rd ग्रेड शिक्षक भर्ती, 3rd ग्रेड अध्यापक भर्ती की। दोस्तों नीचे लिखा गया आ गई। आप जब थंबनेल को आपने देखा तो आपको ऐसा लगा होगा कि क्या सच में ये भर्ती आएगी, तो उसकी भी आपको सत्यता की जांच यहां पर करवाई जाएगी। सबसे पहले आपका जो काम रहेगा वो रहेगा वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने का। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का इस वीडियो को। तो आपके सामने जो क्वेश्चन है वो इस प्रकार रहेंगे। कब होगी भर्ती, कितने पद होंगे, सिलेबस क्या रहेगा और कि क्या sanskrit shiksha vibhag 3rd ग्रेड भर्ती में रीट पात्रता आवश्यक है या नहीं। दोस्तों सबसे पहले आपने बजट देखा होगा, बजट के अंदर नई जो भर्तियां हैं राजस्थान के अंदर उनकी संख्या सत्तर हजार बताई गई थी और बजट से, बजट से एक महीने पहले हमने वीडियो बनाकर आपको जानकारी दे दी थी कि इन इन पदों पर लगभग सत्तर हजार पदों पर राजस्थान में अगले साल भर्तियां होने वाली है। अगर नहीं देखी तो उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं और वीडियो की जो डेट है उसको देख सकते हैं, आपको पता चल जाएगा। दोस्तों वही सत्तर हजार पद अब आपको देखने को मिलेंगे, उनके अंदर लगभग चार हजार पद है ना, ये आपके 3rd ग्रेड अध्यापकों के हैं जो संस्कृत शिक्षा विभाग के अंदर भर्ती किए जाएंगे। दोस्तों समझ गए। अब चलिए दोस्तों सबसे पहले इसकी जानकारी दे देता हूं। बाकी जो आपके सवाल कमेंटों के अंदर मैसेज के द्वारा या इंस्टाग्राम पर आपके जो भी क्वेश्चन मेरे पास आए हैं उनको भी मैं लूंगा। कब होगी भर्ती? तो देखिए सीधी बात, मार्च 2024 अंत में इसका विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए समय आपको लगेगा, पहले बता देता हूं लेवल 1 और लेवल 2 दोनों में यह पद होंगे, जिसके अंदर लेवल 1 के अंदर जो पद है उनको स्वीकृति वित्त विभाग से मिल चुकी है, जो मिले हुए आज 6 महीने हो चुके हैं। भर्ती अटकी हुई है, वो अटकी हुई है लेवल द्वितीय के जो पद है उन पर, जिनकी सूचना जल्द आपके सामने आ जाएगी। फाइल वित्त विभाग के पास पहुंच चुकी है दोस्तों, समझ गए। अब देखिए यहां पे आपने सोचा था क्या तीन सौ उनचालीस पदों पर सेकंड ग्रेड संस्कृत शिक्षा विभाग में भर्ती आएगी, कहीं पर कोई न्यूज नहीं थी, फिर भी भर्ती आ गई। और यह भी बोल रहा हूं कि बार-बार अलग-अलग वीडियोज आपको यूट्यूब पर मिलते हैं, किसी में बोला जाता है कि अगले सप्ताह आ जाएगी, किसी में बोला जाता है कि अगले महीने आ जाएगी, किसी में बोला जाता है कि ये तो भर्ती होगी नहीं, लेकिन आपको तैयारी करनी है। साफ बोल रहा हूं, मार्च एंड में ये भर्ती होगी। ये भर्ती होने वाली थी लास्ट सितंबर 2023 के अंदर, लेकिन जो चुनाव थे और चुनाव के कारण ही इस भर्ती में इतनी देरी हुई। इस देरी के कारण आपको पर्याप्त समय भी मिला है तैयारी करने का, लेकिन मेरे को पता है लगभग ये मान के चले कि 100 में से तीन प्रतिशत बालक है जो संस्कृत शिक्षा विभाग की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, संतानवे प्रतिशत छात्र विज्ञापन का इंतजार कर रहे हैं और जो साथी विज्ञापन का इंतजार कर रहे हैं वो विज्ञापन का इंतजार करते रहेंगे, तैयारी जो करते रहेंगे वो सफलता प्राप्त कर लेंगे दोस्तों। इसलिए सभी साथी अपनी तैयारी में लग जाइए। तो मार्च 2024 अंतिम वीक लगभग 22 से 26 मार्च के बीच इस भर्ती का विज्ञापन आपके सामने आ जाएगा। बात करते हैं कितने पद इस भर्ती में रहने वाले हैं। तो देखिए अभी तक जो अनुमान चल रहा था आपने देखा होगा 2000 से 2200 पद ये पद चल रहे थे ना, लेकिन संस्कृत शिक्षा विभाग में बहुत अधिक मात्रा में वर्तमान में पद खाली है, तो 2200 पदों पर यह भर्ती नहीं आएगी। ये जो भर्ती आपकी आएगी वो आएगी तैंतालीस पदों के आसपास, जिसमें लेवल प्रथम और लेवल द्वितीय दोनों के पद रहेंगे। अब यह पद कितने कितने रहेंगे इसका विज्ञापन आने पर ही पता चलेगा दोस्तों। अगला सवाल जो आपका था वो था सिलेबस क्या रहेगा। सर हम तैयारी में तो जुटे हुए हैं लेकिन हमारा सिलेबस क्या रहेगा। तो सीधी बात बता देता हूं, रीट का जो सिलेबस है, रीट मेंस का जो सिलेबस था वो का वो सिलेबस आपका रहने वाला है। जिस भर्ती जो पिछले साल आपकी भर्ती हुई जिसकी आपने अच्छी तैयारी की, वो ही नोट्स वो ही गाइडें आपको पढ़नी है। अगर आप ये चाहते हैं कि सर जीरो से लेकर हमें तो 100 प्रतिशत कोर्स चाहिए, तो उसके लिए निःशुल्क क्लासें यूट्यूब के माध्यम से हम उपलब्ध करवा देंगे, लेकिन आपका कमेंट चाहिए और कमेंट के साथ इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ जहां पर जाकर आपको मैसेज करके भी जरूर बताना होगा दोस्तों, समझ गए। तो सिलेबस रीट मेंस वाला होगा, अभी बोल रहा हूं वो का वो सिलेबस रहेगा। एक दो तीन चार पांच टॉपिक जो परिवर्तन होंगे उसको हम अंतिम समय में भी तैयार कर सकते हैं। अगला जो चौथा सवाल आपका रहेगा वो है रीट पात्रता जरूरी। संस्कृत शिक्षा विभाग जो 3rd ग्रेड भर्ती होगी, 3rd ग्रेड जो भर्ती होगी आपकी, इसके अंदर पात्रता जरूरी है। अगर आपके पास रीट पात्रता है तो ही आप इस भर्ती के अंदर बैठ सकोगे दोस्तों, वरना इस भर्ती में नहीं बैठ सकोगे। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग के द्वारा इस भर्ती का आयोजन है वो करवाया जाएगा और जो रीट पात्रता लास्ट में हुई है उसमें पास है, क्योंकि अब रीट पात्रता एक बार पास करने के बाद आजीवन रहती है दोस्तों। तो जो पास है उनके लिए क्या रहेगी, यह भर्ती कामयाब रहेगी दोस्तों, समझ गए। ये तो हो गई संस्कृत शिक्षा विभाग भर्ती की जानकारी।
यहां से जिन साथियों को यह संदेह है कि सर तो व्यूज के चक्कर में या अपने चैनल के प्रचार के लिए ये वीडियो बना रहे हैं, तो वो साथी आज कमेंट करने से अच्छा है कि कम से कम डेढ़ महीने 45 दिन इंतजार कर लें और उसके बाद इस वीडियो पर अपना कमेंट करें दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब बात थोड़ी सी कर लेते हैं रीट भर्ती की, क्योंकि लगभग साथी जो संस्कृत शिक्षा विभाग भर्ती का इंतजार कर रहे हैं वो रीट भर्ती का भी इंतजार कर रहे हैं। रीट भर्ती पात्रता और मेंस दो भागों में विभक्त है। तो सबसे पहले आपको बता देता हूं, रीट भर्ती जब भी आएगी उसमें सबसे पहले पात्रता आएगी। पात्रता आने के बाद ही मेंस होगी आपकी। अब यहां पे आपका सवाल यह भी रहेगा कि सर पात्रता कब आएगी। जो अभी सूचना मिली है उसके अनुसार रीट की पात्रता भर्ती है उसकी जल्द नोटिफिकेशन आएगा, जल्द भर्ती है वो आपके सामने आएगी। अब समय आपका इसमें सात दिन भी लग सकते हैं, एक महीना भी लग सकता है, पैंतालीस दिन भी लग सकते हैं और दो महीने भी लग सकते हैं। लेकिन इसका जो एग्जाम है ना, एग्जाम वो एग्जाम आपका करवाया जाएगा लगभग ये मान के चलो अगस्त में, अगस्त या सितंबर के अंदर। पात्रता का एग्जाम अगस्त या सितंबर में करवाया जाएगा। अक्टूबर नवंबर में इसका रिजल्ट आएगा और नवंबर या दिसंबर के अंदर मेंस की भर्ती आएगी, जिसमें पदों की अगर मैं बात करता हूं तो आपके बाईस हजार से अधिक पद रहेंगे, जिसका एग्जाम जनवरी या फरवरी 2025 में करवाया जाएगा। यहां से आपके सामने आ गया, सर एक साल पढ़ा है, आराम से पढ़ लेंगे, आराम से तैयारी कर लेंगे, हमारी तो रीट पात्रता पास है, हमें तो करना क्या है, सिलेबस को पढ़ना है। तो वो हमेशा पीछे ही रहते हैं। करना क्या वो सुन लीजिए। सफलता का मंत्र, सफलता का मंत्र क्या है, तो इसको थोड़ा ध्यान से देख लेना। सफलता का मंत्र आज से ही आपको शुरू होना होगा। अगर आपको किसी भी विषय में कुछ भी डाउट है, अब आपका डाउट आ गया सर राजस्थान जी के कहां से पढ़े, नए जिले बन गए हैं, दिक्कत पूरी हो रही है, तो आपको कहीं नहीं जाना है। पशु परिचर की क्लासें बनी हुई है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट में जाकर राजस्थान जीके की क्लासें अटेंड कर लो। जो 3rd ग्रेड का सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग मैंने तैयारी करवाई है। और आप कमेंट करोगे तो इन नोट्सों को मैं Kuchaman Online Classes जो हमारा ऐप है उसके माध्यम से भी आपको उपलब्ध करवा दूंगा, जहां पर आप नए जिलों के अनुसार पूरा का पूरा राजस्थान जीके पढ़ लोगे। तो पहली बात, आज से आपको कम से कम, कम से कम छह घंटे पढ़ना होगा और प्रतिदिन राजस्थान जीके हो, सूचना तकनीकी हो या आपका विषय हो, हर एक को समय देना होगा। तो आप आज से एक साल बाद सफलता को प्राप्त कर सकोगे, वरना लास्ट रीट में जो आपके साथ हुआ वो का वो आपके साथ इस रीट में भी हो जाएगा दोस्तों।
तो जो दो भर्तियां थी उनकी जानकारी है। अगर आपको कोई भी डाउट है या जिन साथियों को ये संदेह है कि कोई भी तथ्य नहीं है, तो तथ्य का इंतजार हम नहीं करते हैं। उसके लिए आप सत्तर हज़ार पोस्ट वाला वीडियो देख सकते हैं। बजट से लगभग दस दिन पहले हमने साफ शब्दों में बता दिया था कि सत्तर हज़ार पदों पर 2024 के अंदर राजस्थान में भर्तियां होने वाली है। उससे आपको पता चल जाएगा कि हमारा तथ्य क्या रहता है, हमारी सत्यता क्या रहती है। दोस्तों प्यारे मित्रों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ आपका जो भी डाउट, जो भी कमेंट या जो भी आपको जानकारी चाहिए वो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। अन्यथा यहाँ पर इंस्टाग्राम आईडी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया रखा है, वहाँ पर जाकर आप मैसेज भी कर सकते हैं। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।